जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज की इस वीडियो में हम कार्तिक मास व्रत के उद्यापन विधि पर बात करेंगे। कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन कैसे किया जाता है? कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन किस किस को करना होता है? जिन्होंने व्रत किए, क्या केवल वही उद्यापन करें? या जिन्होंने कार्तिक मास का स्नान किया, कथा कहानियाँ सुनी, उन्हें भी उद्यापन करना होता है? कैसे करना होता है? क्या विधि होती है? और उद्यापन किस दिन करें? सारी बातें हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन Kartik purnima के दिन किया जाता है। इस बार यानी साल 2023 में 27 नवंबर सोमवार को Kartik purnima रहेगी। इसी दिन कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन भी किया जाएगा और पूर्णिमा का व्रत भी किया जाएगा। जो लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं वो इसी दिन व्रत करेंगे। भगवान सत्यनारायण का व्रत भी इसी दिन किया जाएगा और स्नान दान भी इसी दिन किया जाएगा। वैसे तो पूर्णिमा तिथि 26 नवंबर से दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से शुरू होगी और 27 नवंबर की दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। तो ऐसे में अधिकतर लोगों के मन में प्रश्न है कि हम पूर्णिमा का व्रत किस दिन करें, क्योंकि चंद्रोदय व्यापनी पूर्णिमा का व्रत करना शुभ माना जाता है। तो ऐसे में आप 26 और 27 नवंबर को दोनों दिन व्रत कर सकते हैं। दोनों दिन में से किसी भी दिन आप व्रत कर सकते हैं, लेकिन सूर्योदय में होने के कारण 27 नवंबर को ही पूर्णिमा का व्रत करना ज्यादा शुभ रहेगा। 27 नवंबर को ही कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन भी किया जाएगा। जिन लोगों ने पूरे महीने के व्रत रखे हैं या एक भी दिन का व्रत नियम से रखा है, उन्हें उद्यापन करना चाहिए। बिना उद्यापन के व्रत पूर्ण नहीं माना जाता। आपने अगर कार्तिक मास में कोई भी नियम लिया है, सुबह उठकर स्नान करने का नियम लिया हो या कथा कहानी सुनने का, पढ़ने का नियम लिया हो या तुलसी जी की पूजा करने का नियम लिया हो, कोई भी आपने नियम लिया है, व्रत लिया है, तो आपको उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन करने के लिए सबसे पहले आप रोज की तरह उठें और स्नान करें। स्नान करके भगवान विष्णु की पूजा करें, माता लक्ष्मी जी की पूजा करें, तुलसी जी की पूजा करें। जब तक आप पूजा नहीं करते तब तक आपका कोई भी व्रत पूर्ण नहीं होता। तो आप तुलसी जी की इस दिन विशेष रूप से पूजा करें, कथा कहानी पढ़ें और परिक्रमा करें। अपने सामर्थ्य के अनुसार 11, 21, 51 या 108 तुलसी जी की परिक्रमा आप कर सकते हैं। उसके बाद भगवान से प्रार्थना करें, हे भगवान, मैंने कार्तिक मास के व्रत किए हैं, या जो भी आपने नियम लिया था उसे भगवान के सामने कहें कि हे भगवान, मैंने कार्तिक मास के व्रत किए हैं या कार्तिक मास का स्नान किया है, आपकी कृपा से मेरे ये व्रत पूर्ण हो और मुझे मेरे व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो। इसके बाद भगवान विष्णु का धन्यवाद करें कि उनकी कृपा से आपके कार्तिक मास का ये व्रत पूर्ण हो सका, उसमें कोई भी विघ्न बाधा नहीं आई। भगवान विष्णु से प्रार्थना करें कि हे भगवान विष्णु, आप अपनी कृपा दृष्टि हम पर यूं ही बनाए रखें, आप अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें, अपना आशीर्वाद बनाए रखें, हमारे जीवन में कोई भी दुख ना आए और अगर दुख आए भी तो आप हमें उसे सहने की शक्ति दें।
इसके बाद आप शुद्ध सात्विक भोजन बनाएं और एक ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराएं और दक्षिणा देकर अपने कार्तिक मास के व्रत का उद्यापन करें। घर बुलाकर भोजन न करा सके तो मंदिर में ही आप सीधा भिजवा दें और जो भी आपने अपनी श्रद्धा के अनुसार जो भी कर सकें इस दिन दान दक्षिणा जरूर भिजवाएं। चा, चाहे आपने कथा पढ़ी है, चाहे आपने स्नान किया है, चाहे आपने व्रत किया है, इस दिन अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ दान जरूर देना चाहिए। बिना दान के कार्तिक मास का कोई भी व्रत पूर्ण नहीं होता। अन्नदान को सबसे बड़ा दान माना जाता है। आप चाहें तो किसी भूखे को भोजन करा सकते हैं या अन्न का दान मंदिर में दे सकते हैं या जरूरतमंद को अन्न का दान दे सकते हैं। तो इस तरह से अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ दान देकर भगवान विष्णु से आप प्रार्थना करें कि अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और अपने कार्तिक मास व्रत का उद्यापन कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने कार्तिक मास की कहानियां हमारे चैनल पर सुनी और हमें अपनी सेवा का अवसर प्रदान किया। भगवान विष्णु सदा ही आपको खुश रखे, सदा ही आप पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे। इसी शुभ मंगल कामना के साथ हरे कृष्णा, राधे राधे।